नमस्कार, welcome back to Disha agriculture academy. स्वागत है प्यारे बच्चों, आज की वीडियो में हम जो स्टडी करेंगे मसूर की खेती। देखो, मसूर की खेती से एक या फिर दो आराम से सवाल आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो वीडियो पर एंड तक आप लोग बने रहना। स्मॉल वीडियो रहने वाली है, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं रहेगी। कंटिन्यू करेंगे क्लास को। सो गाइस, जो लेंटिल है यानी मसूर, इसका साइंटिफिक नेम क्या है, सबसे पहले तो यही जानना चाहिए। यानी जो मसूर है, हम लोग मसूर की खेती पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? लेंस एस्कोलेंटा। लेंस एस्कोलेंटा इसका वैज्ञानिक नाम है। फैमिली लेग्यूमिनेसी क्योंकि दलहन क्रॉप है। उत्पत्ति स्थान की बात करें, ध्यान रहे जो लेंटिल है यानी जो मसूर है, इसमें क्रोमोसोम नंबर चौदह होते हैं। मटर में भी चौदह गुणसूत्र होते हैं, है ना, और जौ में भी गुणसूत्र कितने होते हैं? चौदह होते हैं। ये बात आपको अच्छे से याद रहनी चाहिए। विश्व में उत्पादन व क्षेत्रफल में भारत का स्थान क्या है? प्रथम। दुनिया भर में जहां भी मसूर की जाती है उसमें भारत का क्षेत्रफल और उत्पादन की दृष्टि से कौन सा स्थान है मेरे भाई? पहला स्थान है, ठीक है ना। ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि विश्व की सबसे पुरानी दलहन फसल कौन सी है? विश्व की सबसे पुरानी दलहनी फसल कौन सी है? तो आपको मसूर बताना है, यानी लेंटिल। इसके बाद उत्तर प्रदेश में क्षेत्रफल और उत्पादन की दृष्टि से पहला स्थान है, यह भी काफ़ी अच्छा स्थान है। दुनिया भर में तो भारत का क्षेत्रफल और उत्पादन में पहला स्थान है, लेकिन भारत में किस राज्य का पहला स्थान है क्षेत्रफल और उत्पादन की दृष्टि से? तो उत्तर प्रदेश का। ये क्वेश्चन नहीं आएगा आपके एग्जाम में, नहीं आएगा तो आप चिंता ना करें। मसूर में प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है? ट्वेंटी फाइव परसेंट। पिछली साल परीक्षा में यही क्वेश्चन आया था कि किस दलहनी क्रॉप में प्रोटीन की मात्रा सर्वाधिक होती है, तो मसूर वगैरह ऑप्शन में दिए गए थे, तो यही राइट आंसर हुआ था। अगला प्रश्न है, अब जो मसूर है ये किस प्रकार की क्रॉप है? स्वपरागित या परपरागित? तो परपरागित नहीं, ये स्वपरागित क्रॉप है, ठीक है ना, सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप है। ध्यान रहे जो मसूर है ये लॉन्ग डे प्लांट है। अब बहुत सारे बच्चों को लग रहा है दलहनी क्रॉप है, लॉन्ग डे नहीं, तो आपको ध्यान में रखना चाहिए जो क्रॉप रबी सीजन क्रॉप होती है ऑलमोस्ट वो लॉन्ग डे प्लांट ही होते हैं। जिन फसलों की खेती रबी के मौसम में की जाती है ऑलमोस्ट वे क्रॉप कैसी होती हैं? वो वो लॉन्ग ड्यूरेशन वाली क्रॉप होती हैं, लंबी अवधि वाली फसलें होती हैं। क्लाइमेट की बात करी जाएगी, ठंडी और शुष्क जलवायु की आवश्यकता पड़ती है। पाला सहन करने की क्षमता इसमें पाई जाती है, यानी जो लेंटिल है, जो मसूर है, ये पाला को सहन कर लेती है, नुकसान नहीं पाला से होता है।
किस प्रकार की मृदा इसके लिए सर्वोत्तम होती है? तो जो जलोढ़ मृदा है, जो एलुवियल सॉइल है, इसकी खेती के लिए बेस्ट होती है। कौन सी मृदा? जलोढ़ मृदा, यानी एलुवियल सॉइल जो है मसूर की खेती के लिए बेस्ट होती है। कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटीज़ की बात करी जाएगी तो सपना बहुत इंपॉर्टेंट, मल्लिका, प्रिया, शिवालिक और गरिमा। देखो सपना, मल्लिका, प्रिया, शिवालिक, गरिमा, आईपीएल इक्यासी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट वैरायटीज़ हैं, इनको भैया रट डालो आप। सपना, प्रिया, मल्लिका, है ना, शिवालिक और गरिमा, ये सारी पॉपुलर वैरायटी है मसूर की। सीड रेट की बात करी जाएगी तो तीस तीस से चालीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर इसका बीज दर पड़ता है, तीस से चालीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। और बुवाई का जो बेस्ट टाइम है वो कौन सा? पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर। इसकी सोइंग करने का जो सबसे बढ़िया टाइम है पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर का टाइम बहुत ही बढ़िया होता है मसूर की मसूर की बुवाई करने के लिए, ठीक है ना। अच्छा, अब देखो इसकी मुख्य बीमारी कौन सी? बिल्ट है, जो कि फ्यूजेरियम स्पीसीज के कारण होती है, और दूसरी बीमारी है पाउडरी मिल्ड्यू। अब देखो उत्पादन कितना है, बीस से पच्चीस क्विंटल पर हेक्टेयर इसकी उपज प्राप्त हो जाती है। उपज कितनी? बीस से पच्चीस क्विंटल पर हेक्टेयर प्राप्त हो जाती है। तो देखो कौन कौन से प्रश्न आ सकते हैं। एक तो इसकी बीज दर आ सकती है, बुवाई का समय आ सकता है, और ये वैरायटी जो है ये आ सकती हैं, है ना। इसके बाद स्वपरागित वाला प्रश्न आ सकता है, प्रोटीन आ सकती है, बस इससे ज़्यादा इससे कुछ नहीं आएगा। तो thanks to all, meet you next video, thank you.